नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमारे लाखों कर्मचारी और पेंशन भोगियों के लिए सुप्रीम कोर्ट का एक बहुत ही महत्वपूर्ण आदेश आया है। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से डिटेल से बताएँगे। जुड़े रहिए दोस्तों हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक। अगर आपने हमारे चैनल पर फ़र्स्ट टाइम विज़िट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ। जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ और पेंशनर से संबंधित न्यूज़ आती है, उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुँच के। तो आइए दोस्तों, बिना किसी देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। निजी क्षेत्र के कर्मचारी को सुप्रीम कोर्ट में जल्द राहत मिल सकती है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट के फैसले से कर्मचारी भविष्य निधि में योगदान करने वाले लाखों कर्मचारी की पेंशन एक झटके में 300 प्रतिशत तक बढ़ सकती है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन में कर्मचारी की पेंशन के लिए अधिकतम वेतन पंद्रह हज़ार रुपये तय किया गया। मतलब उनकी सैलरी भत्ते में पंद्रह हज़ार रुपये तक की बढ़ोतरी से ज़्यादा हो, लेकिन उनकी पेंशन की गणना अधिकतम पंद्रह हज़ार रुपये सैलरी पर ही की जाएगी। जी हाँ दोस्तों, इसमें बताया जा रहा है कि जो हमारे कर्मचारी पेंशन भोगी हैं, एक फैसला और कई गुना पेंशन बढ़ सकती है। यानी कि अब सुप्रीम कोर्ट ईपीएफओ की इस सैलरी लिमिट को खत्म कर सकता है और इस मामला विचाराधीन है कि और इस पर जो लगातार सुनवाई चल रही है, कर्मचारी की पेंशन की गणना अंतिम वेतन यानी कि उच्च वेतन ब्रैकेट पर की जा सकती है और इस फैसले से कर्मचारियों की कई गुना तक पेंशन है वो बढ़ सकती है। दोस्तों, हम आपको बता दें कि जो पेंशन पाने वाले कर्मचारी भविष्य निधि संगठन में 10 साल तक योगदान करना ज़रूरी है। वहीं 20 साल की सेवा पूरी करने के बाद दो साल का वेट वेटेड मिलता है और अगर सुप्रीम कोर्ट लिमिट हटाने का फैसला करता है तो कितना फ़र्क पड़ेगा? तो आइए इसमें हम आपको डिटेल से बताते हैं। कैसे बढ़ेगी आपको, आपकी जो पेंशन है तो इसमें बताया जा रहा है दोस्तों डिटेल से कि मौजूदा व्यवस्था के मुताबिक अगर कोई कर्मचारी एक जून 2015 से नौकरी कर रहा है और 14 साल की सेवा पूरी करने के बाद पेंशन लेना चाहता है तो उसकी जो पेंशन की गणना पंद्रह हज़ार रुपये से की जाएगी, भले ही वह कितने साल के लिए काम कर रहा हो। बीस हज़ार रुपये बेसिक सैलरी ब्रैकेट में हो और तीस हज़ार रुपये पुराने फार्मूले के मुताबिक कर्मचारी को चौदह साल पुराने होने पर 2 जून 2030 से करीब तीन हज़ार रुपये पेंशन मिलेगी। पेंशन की गणना का जो सूत्र इसमें दिया गया है दोस्तों, जो सेवा इतिहास मल्टीप्लाई पंद्रह हज़ार डिवाइड सत्तर है दोस्तों। लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट कर्मचारी के पक्ष में फैसला सुनाता तो उस कर्मचारी की जो पेंशन है वो बढ़ जाएगी। दोस्तों, इसमें एग्ज़ाम्पल दिया गया है, एग्ज़ाम्पल के थ्रू भी हम आपको समझाते हैं कैसे इसमें आपकी जो पेंशन बढ़ोतरी है। मौजूदा व्यवस्था में ये अधिकतम पेंशन है, लेकिन पेंशन की सीमा हटाने के बाद पेंशन का जो अंतिम वेतन के हिसाब से जोड़ने पर पच्चीस हजार रुपये पेंशन मिलेगी। मतलब है दोस्तों इसमें कि तैतीस साल प्लस दो इसको इसमें जो सूत्र के अकॉर्डिंग किया जाता है तो पच्चीस हज़ार रुपये आता है। ईपीएफओ के नियम के मुताबिक अगर कोई कर्मचारी लगातार 20 साल या उससे ज़्यादा का समय तक ईपीएफओ में योगदान करता है तो उसकी दो साल और जोड़ दिए जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसमें बताया जा रहा है कि जो दो साल जोड़ने के बाद तैंतीस साल तक की सेवा पूरी हुई है, लेकिन पैंतीस साल के लिए पेंशन की गणना की गई है। ऐसे में उस कर्मचारी की सैलरी में तीन सौ तैंतीस फ़ीसदी का इजाफा होगा। तो दोस्तों, इसमें पूरा मामला क्या है वो भी हम आपको बताते हैं। केंद्रीय पेंशन संशोधन योजना 2014 सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले पर फिर से सुनवाई करते हुए कहा, न्यायमूर्ति सुरेंद्र मोहन और न्यायमूर्ति ए एम बाबू की खंडपीठ ने 1 अप्रैल 2019 को ईपीएफओ को एसएलपी पर सुनवाई करते हुए कहा, जो कर्मचारी अपने वास्तविक वेतन के आधार पर योगदान दे रहे हैं, वे अपने नियोक्ताओं के साथ एक संयुक्त विकल्प के रूप में जमा कर रहे हैं। आवश्यक समझने पर वे बिना औचित्य के पेंशन योजना के लाभ से वंचित रह जाते हैं। पेंशन का वेतन पंद्रह हज़ार रुपये तक तय करना अनुचित नहीं है। ताज़ा मामले ने पीठ में कहा कि पंद्रह हज़ार मासिक यानी कि पाँच सौ रुपये प्रति यह सर्वविदित है। दैनिक वेतन भोगी व्यक्ति को भी इससे अधिक वेतन मिलता है, इसलिए वेतन के लिए अधिकतम वेतन को सीमित करना है। पंद्रह हज़ार रुपये अधिकांश कर्मचारी को बुढ़ापे की एक अच्छी पेंशन से वंचित करना है। जहां तक पेंशन निधि का प्रभाव का संबंध है, समय समय पर अंशदान की दरों में वृद्धि करने की जो निधि की व्यवस्था की जानी चाहिए। अभी भी लंबित है मामला। तो दोस्तों, जनवरी 2021 में सुप्रीम कोर्ट ने 2019 में अपने फैसले पर पुनर्विचार किया और मामले की सुनवाई का फैसला किया। इस मामले पर 17 अगस्त से लगातार सुनवाई हो रही है। दरअसल श्रम जो मंत्रालय और ईपीएफओ की ओर से केरल हाईकोर्ट के आदेश के खिलाफ एक याचिका की गई थी। ईपीएफओ का मानना है कि इस जो आदेश से पेंशन 50 गुना तक बढ़ सकती है और 25 अगस्त को न्यायमूर्ति यू यू ललित और न्यायमूर्ति अजय रस्तोगी।